तो दोस्तों इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिएगा। क्या आपका battery बहुत ही जल्दी खत्म हो जाता है? क्या आपका Phone storage जल्दी फुल हो जाता है? एंड क्या आपका Phone हैंग करता है? एंड क्या आपका Phone slow ho jata hai? एंड क्या आप कोई एप्लीकेशन यूज करते हैं तो वो तुरंत बंद हो जाता है या फिर कुछ और एरर बताता है? तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। यस और नो, कोई भी प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि आपको बाद में आ सकती है, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए कि आज मैं इन सभी को पूरे solution के साथ मैं आपको बताने वाला हूं। सो नमस्कार दोस्तों, मैं Rajaram Prasad और आप देख रहे हैं sikhe all in hindi.
Damn. Uh. Yeah.
तो सबसे पहले क्वेश्चन यार आप सभी मुझे बताना कमेंट करके, क्या कमेंट करने में जीएसटी लगता है? कमेंट किया करो यार, अपने मन का भड़ास निकालो कमेंट में एंड बताओ कि वीडियो कैसी लगी। तो सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड इस चैनल को Subscribe कीजिएगा एंड ये बेल आइकन ऑन करना मत भूलिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो प्रॉब्लम नंबर वन कि आपके Phone की storage जल्दी फुल हो जाती है एंड आप किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को या फिर कोई ऐप, आपका फेवरेट एप्लीकेशन आप उसे इंस्टॉल करना चाहते हैं एंड उसे आप इंस्टॉल नहीं कर पाते हैं because कि आपका Mobile बताता है कि मैं इसे नहीं इंस्टॉल कर सकता हूं, मैं फुल हो चुका हूं। तो आप क्या कर सकते हैं? तो सबसे पहले आप एप्लीकेशन मैनेजर में जाइए एंड वहां पे उस ऐप को चेक कीजिए कि कौन ऐसा ऐप है जो आपका storage ज़्यादा कैप्चर कर रहा है। Like example Facebook, Messenger, WhatsApp and other application like browser हो गया। तो आप इन सभी के क्लियर कैश, क्लियर डाटा कीजिए एंड उससे आपके Phone में बहुत हद तक ज़्यादा storage आपका खाली हो जाएगा एंड उसके बाद आप अपने फेवरेट ऐप्स को इंस्टॉल कर सकते हैं बड़े ही आराम से। आपका battery बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो इस ट्रिक पे, इस मैटर पे मैं बहुत सारे वीडियोस आप सभी के लिए बना चुका हूं। सारे वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां के आप आराम से देख सकते हैं और अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बट यहां पे मैं कुछ आपको बताना चाहूँगा जिससे कि आप थोड़ा बहुत आप इनमें सुधार कर सकते हैं। पहला कि आपके Mobile के नोटिफिकेशन पैनल में आप देखिए कि कौन सा ऐसा फंक्शन है जो कि फालतू का रन कर रहा है और उसका कोई लाजमी कोई मतलब नहीं बनता है, तो आप उसे बंद कर दीजिए। एंड आपके Mobile में एप्लीकेशन होते हैं, उनमें जाके देखिए कि बैकग्राउंड में कौन सा ऐसा एप्लीकेशन जो रन कर रहा है, डाटा खा रहा है, आप उसे फोर्स स्टॉप कर दीजिए एंड बैकग्राउंड डाटा को ऑफ कर दीजिए। इस तरीके से आप अपने battery को बहुत ही ज़्यादा हद तक आप अपने battery को सेव कर सकते हैं। आपका Phone slow ho jata hai.
बहुत प्रॉब्लम आती है, बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि प्लीज़ बताओ यार मेरा फ़ोन बहुत slow हो जाता है। सो नाउ फाइनली मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आप ये क्या कर सकते हैं, इस पे मैंने पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, तो लेकिन यहाँ पे बता दूँ मैं शॉर्ट में एकदम बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ जिससे आप समझ सकते हैं। तो आप अपने फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में जाइए एंड वहाँ पे जाकर आप एनिमेशन फाइंड कीजिए एंड वहाँ पे आप अपने मोबाइल के एनिमेशन को बहुत ही कम कर दीजिए, जितना कम रखना चाहिए आप रखिए एंड उसके बाद आप देखिए आपका फ़ोन कितना फास्ट हो जाता है। एंड अगर आपका फ़ोन अभी भी फास्ट नहीं होता है तो आप उन ऐप्स को अनइंस्टॉल कर दीजिए जिनका आप यूज नहीं करते हैं एंड दैट्स इट। आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हीट हो जाता है, गर्म हो जाता है। गर्म होना बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम हो चुका है सभी फ़ोन्स के लिए। तो आप इससे क्या कर सकते हैं, तो आप जो आपका फ़ोन में हैवी गेम्स या फिर ऐप्स जो रन कर रहा है आप उन्हें बंद कर दीजिए, सारे ऐप्स को आप क्लोज कर दीजिए एंड आप अपने फ़ोन को थोड़ी देर के लिए कहीं रख दीजिए कि भाई तुम अभी आराम करो, मैं थोड़ा सा दूसरा काम करता हूँ। उसके बाद आपका फ़ोन ठंडा हो जाएगा एंड दैट्स आप उसके बाद अपना फ़ोन यूज कर सकते हैं। तो ये काम आप बहुत कॉमन चीज़ है जो आप खुद से भी कर सकते हैं बिना मुझे बताए। पांचवी एंड बहुत ही ज़्यादा बहुत ही मोस्ट पूछे गए क्वेश्चन, मेरे फ़ोन में एक नोटिफिकेशन आता है कि this app unfortunately has been stopped. इसके बाद ये वीडियो भी स्टॉप होगी। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो आप उस ऐप का नाम रीड कर लीजिए कि भैया कौन ऐप है जो नहीं चलना चाहते हो, जो स्टॉप हो जा रहे हो, तो उसको आप एप्लीकेशन मैनेजर में जाइए, फाइंड कीजिए एंड उसके बाद आप उस ऐप के फोर्स स्टॉप कर दीजिए एंड उस ऐप के जो क्लियर डाटा कर दीजिए, क्लियर कैश कर दीजिए। एंड इतना करने के बाद भी भैया वो ऐप नहीं मान रहा है तो आप उसे एक बार अनइंस्टॉल करके एंड आप उसे फिर से इंस्टॉल कीजिए एंड नाउ वो ऐप परफेक्ट वर्क करेगा। ऐसा भी हो सकता है कि वो ऐप आपके वर्जन को सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आप दूसरा ऐप ट्राई कर सकते हैं। सो, यही थी आप सभी के मोबाइल के बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम जो आप सभी को मैंने सॉल्यूशन के साथ बताया है। तो वीडियो को यार लाइक कर देना, इस वीडियो को शेयर करना उस फ्रेंड्स को जो कि ऐसा प्रॉब्लम आप सभी से पूछते रहता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस चैनल को Subscribe कीजिएगा एंड भैया कमेंट करो यार, क्या जीएसटी लगता है कमेंट करने में? नहीं यार, कमेंट करो कि आपको ये वीडियो कैसा लगा एंड मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care, till then and goodbye.